से किस तरह runner डाल सकते हैं और इस वीडियो में मैं आपके साथ तीन आसान ट्रिक्स शेयर करने वाली हूँ। और फ्रेंड्स, यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और आप यदि मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें जिससे मेरे आने वाले हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। तो यह मेरे पास एक zip है और यह runner है। तो सबसे पहले हम इस zip को थोड़ा सा खोल देते हैं जिससे कि हम इसमें runner आसानी से डाल सकें। तो ये देखिए, हम इस तरह इसे खोलेंगे और सबसे पहले हम एक तरफ runner डालेंगे, बाईं तरफ हम डालेंगे। और अब इसे थोड़ा सा और खोलते हुए हम इसके दाईं तरफ भी इसे इस तरह डालेंगे। अब हम प्रेशर इसे बाईं तरफ ना देकर प्रेशर दाईं तरफ देंगे इस तरह। और इसे निकालने के लिए हम किसी नुकीली या निडल वगैरह की हेल्प ले सकते हैं। यह देखिए, यदि आप इस तरह निडल से इसे खींचोगे तो यह आसानी से इस तरह डल जाती है। तो देखिए फ्रेंड्स, यह कितनी आसानी से runner zip में डल गया है। तो यह थी हमारी फर्स्ट ट्रिक। तो फ्रेंड्स, अब हम दूसरी ट्रिक की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि हमारे zip में किसी प्रकार के धागे तो नहीं हैं आ रहे, तो हम इन धागों को भी हटा लेंगे। आप किसी लाइटर या सीज़र या माचिस की सहायता से इन धागों को रिमूव कर दें। और अब runner को लेंगे हम। अब ये देखिए, धागे हमारे ख़त्म हो चुके हैं। तो अब हम runner लेंगे और runner को हम सबसे पहले बाईं तरफ डालेंगे और अब हम इसके दाईं तरफ इस तरह डालेंगे। और अब हम एक छोटी सुई लेंगे और छोटी सुई को हम runner के बिल्कुल पास में ही कुछ इस तरह एक नॉट लगाएंगे। यह नॉट हमको दाईं तरफ लगानी है, यानी कि सीधे हाथ की तरफ लगानी है यह, या फिर जिस हाथ से आप अच्छे ढंग से प्रेशर दे सकें उस उधर हमें यह नॉट लगानी है। और अब हम इसे इस तरह खींचेंगे तो यह देखिए हमारी हमारा runner डल चुका है। तो फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं अपनी तीसरी ट्रिक की तरफ। तो सबसे पहले तो ये देखिए, हमने इस zip को खोल लिया है और यदि धागे वगैरह हैं तो हम उन्हें रिमूव कर देंगे।
और ये देखिए, अब हम अपना runner लेते हैं और runner को इस तरह डालेंगे। और अब हम इसे दूसरी तरफ डालेंगे इस तरह। और अब हम एक छोटी निडल लेंगे और निडल को हम इस तरह नॉट लगाएंगे और इसे हम इस तरह काट लेंगे। और अब हम इसे दूसरी तरफ भी नॉट लगाएंगे, दूसरी तरफ भी इस तरह धागा एक बांधेंगे और सीजर की सहायता से अपनी निडल को हटा देंगे यहाँ से। अब यह है हमारे पास दोनों तरफ दो धागे हो गए हैं और अब हम इन धागों को इस तरह पकड़ लेंगे। दे-, ये देखिए, हम इस तरह इन धागों को पकड़ेंगे और दूसरी तरफ अपने runner को खींचेंगे और एक तरफ हम अपने धागों को खींचेंगे और इस तरह हमारा runner zip में चला जाएगा। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताएं और यदि वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें।